शाम होने को थी। कुछ छोटी बच्चियाँ बीच बस्ती के अंदर खेल रही थी। तभी वहाँ पर एक टमाटर बेचने वाला आता है और आवाज़ लगाकर, टमाटर ले लो, टमाटर ले लो बोल रहा था। तभी उन खेलती हुई बच्चियों में से जूही नाम की लड़की उस टमाटर वाले की रेहड़ी की तरफ़ देखती है और वो खेलना छोड़कर उस पर रखे हुए टमाटरों को देख रही थी। क्या हुआ जूही? तू उस तरफ़ ऐसे क्यों देख रही है? वो देखो, वो दो टमाटर मुझे बुला रहे हैं। जूही के कहने पर वो लड़की पलटकर उन टमाटरों की तरफ़ देखती है, लेकिन वहाँ पर कोई भी नहीं था। चल झूठी, पागल समझा है क्या? टमाटर तुझे क्यों बुलाने लगे? और टमाटर बोलने कब से लगे? वो तो सब्ज़ी होती है। नहीं नहीं, मैं सच कह रही हूँ। देखो वो दो टमाटर मुझे कैसे बुला रहे हैं। वो लड़की फिर से टमाटर की तरफ़ देखती है, लेकिन उसे ऐसा कुछ भी दिखाई नहीं देता। तब वो और बच्चों के साथ खेलने लगती है। लेकिन जूही किसी सम्मोहन के चलते उस रेहड़ी तक पहुँच जाती है और उन दोनों टमाटरों को उठाकर अपने घर ले आती है। उसकी माँ अपनी बेटी के हाथ में दो टमाटर देखकर, अरे जूही, ये टमाटर कहाँ से लेकर आई? किसने दिए? माँ, ये टमाटर ये टमाटर मुझे बुला रहे थे और कह रहे थे कि मुझे अपने साथ ले चलो तो मैंने उन अंकल की रेहड़ी से टमाटर को उठा लिया। हाँ? ये तुम क्या कह रही हो? टमाटर भी कभी बोलते हैं और तुमने चोरी की है। तुम्हें पता है तुमने चोरी की है, तुमने उस टमाटर वाले के टमाटर चुराए हैं। जाओ, अभी दूसरी गली तक ही गया होगा वो टमाटर वाला, जाकर उसके टमाटर वापस करो। तभी जूही के हाथ में रखे हुए वो दोनों जादुई टमाटर अर्चना से बोलते हैं।
नहीं नहीं, जूही ने चोरी नहीं की है। उसने तो हमारे कहने से ही हमें वहाँ से उठाया था।
देखा माँ, मैंने कहा था ना ये टमाटर मुझे बुला रहे थे, मैंने चोरी नहीं की। अर्चना उन बोलते हुए टमाटर को देख रही थी और अचानक से ही वो धड़ाम से नीचे गिरकर बेहोश हो गई। जब उसकी आँख खुली तो उसने अपने आप को एक बहुत सुंदर कमरे में पाया, जिसमें सुंदर पलंग था, जिस पर मखमल की चादर बिछी हुई थी। उसने घबराकर इधर उधर देखा तो देखा उसकी बेटी सुंदर कपड़ों में परी लग रही थी और वो सोफे पर सो रही थी। अपने आप को इतनी सुंदर जगह पर पाकर अर्चना हैरान थी। ये मैं कहाँ आ गई? ये कौन सी जगह है?
तुम्हें होश आ गया? इतना घबराने की भी क्या ज़रूरत थी कि बेहोश हो गई?
सच सच बताओ, तुम जादुई टमाटर हो या कोई जादूगर हो?
<laughs> हम जादुई टमाटर हैं और तुम शायद भूल गई हो। याद करो, तुमने हमसे वादा लिया था कि जब तुम्हें हमारी ज़रूरत होगी तो हम तुम्हारी मदद के लिए ज़रूर आएँगे। लगता है तुम तो सब कुछ भूल गई हो।
मुझे कुछ भी याद नहीं है। देखो, मैं तुम्हारे हाथ जोड़ती हूँ। अगर तुम कोई जादूगर हो और मेरी बच्ची को उठाने आए हो तो तुम यहाँ से चले जाओ। मैं तुम लोगों को मार डालूँगी। मैं तो वैसे ही किस्मत की मारी एक गरीब माँ हूँ, जो अपनी बच्ची को जैसे तैसे करके पाल रही है।
अच्छा ये लो, पहले पानी पियो और आराम से बैठो, कुछ खा लो। उसके बाद में हम याद दिलाते हैं कि तुम और मैं आज नहीं मिले, हम तो तुम्हारे बचपन में तुमसे मिले थे।
अर्चना बहुत याद करने की कोशिश करती है, लेकिन उसे कुछ भी याद नहीं आ रहा था। वक्त की मार उस पर इतनी बुरी पड़ी थी कि वो याद भी करने की कोशिश कर रही थी तो उसके सर में दर्द हो रहा था। जादुई टमाटर के कहने पर वो खाना खाती है और पानी पीने के बाद तसल्ली से बैठ जाती है।
लगता है अब तुम्हें आराम है, लेकिन तुम हमें भूल गई हो। चलो हम तुम्हें याद दिलाते हैं। याद है जब तुम सात साल की हुई थी और तुम्हारे आँगन में एक टमाटर का पौधा होता था?
अर्चना के बचपन में। अरे वाह, इस पौधे पर तो कितने सुंदर सुंदर टमाटर आ गए हैं। मैं टोकरी लेकर आती हूँ, फिर ये टमाटर तोड़कर माँ को दे दूँगी।
सुनो अर्चना, हम कोई मामूली टमाटर नहीं है जिसकी तुम सब्ज़ी बना लो या उसे सलाद में डालकर खा लो। सुनो बच्ची, हम जादुई टमाटर हैं, हम लोगों की मदद करते हैं। तुम बताओ, तुम्हें क्या चाहिए? तुम बहुत प्यारी बच्ची हो।
<laughs> वाह वाह वाह, ये तो टमाटर बोल रहे हैं। मैं अभी माँ को बुलाकर लाती हूँ।
तुम कैसी लड़की हो अर्चना? हम तुम्हें मना कर रहे हैं कि किसी को कुछ मत बताओ। हम तुम्हारे दोस्त हैं, हम तुम्हारे साथ खेलेंगे, कूदेंगे। अगर तुमने अपनी माँ को बताया तो हम लोग यहाँ से चले जाएँगे।
तुम लोग तो टमाटर हो, फिर तुम मेरे साथ कैसे खेलोगे? तभी जादुई टमाटर अर्चना को बताते हैं और फिर उसके साथ खेलने लगते हैं। कभी वो बॉल से खेलते तो कभी पिट्ठू खेलते और कभी वो एक दूसरे के साथ पकड़म पकड़ाई खेलते। अर्चना का परिवार एक मध्यम वर्ग का परिवार था। उस घर में किसी चीज की कोई कमी नहीं थी, लेकिन फिर भी वो जादुई टमाटर हमेशा अर्चना को यही कहते कि हम तुम्हारी मदद के लिए आए हैं। एक दिन अर्चना ये बात पूछ लेती है, मेरे माँ बाबूजी मेरे लिए सब कुछ करते हैं, मेरे लिए सुंदर सुंदर कपड़े लाते हैं, मेरे लिए बहुत सारे खिलौने लाते हैं। मुझे तुम लोगों की मदद की जरूरत नहीं है।
हाँ अर्चना, तुम्हें अभी हमारी मदद की ज़रूरत नहीं है, लेकिन भविष्य में तुम्हें हमारी मदद की ज़रूरत अवश्य पड़ेगी। हम तो बस तुम्हें यह कहने के लिए आए हैं कि जब भी तुम्हें ज़रूरत पड़े, हमें याद कर लेना, हम ज़रूर आएँगे।
जादुई टमाटर की सारी कहानी सुनाने के बाद अर्चना को भी याद आता है कि हाँ ऐसा हुआ था। तब वो जादुई टमाटर को देखकर बहुत खुश होती है। हाँ हाँ, मुझे सब कुछ याद आ गया है। मुझे याद आ गया है कि तुम लोग मुझे छोड़कर चले गए थे। कितने दिनों तक मैं इसी तरह उदास बैठी रहती थी। फिर मेरे माता पिता ने मुझे समझाया और बाबा की पोस्टिंग दूसरे शहर में हो गई और हम लोग वहां चले आए और नए दोस्तों के बीच में फिर तुम लोगों को भूल गई।
लेकिन हम तुम्हें नहीं भूले, बस बहुत सालों तक हम बहुत सारे लोगों की मदद करते रहे, लेकिन अभी कुछ दिन पहले हमने अपनी यादों का पिटारा खोला तो उसमें तुम्हारा नाम सबसे ऊपर था, जिसे इस समय हमारी मदद की ज़रूरत थी। तुमने हमें क्यों नहीं बुलाया अर्चना? और तुम्हारी ऐसी हालत कैसे हो गई?
मेरी ज़िंदगी में सब कुछ अच्छा चल रहा था, लेकिन जब मैंने बारहवीं क्लास पास की, तब मेरे बाबा मुझे और माँ को अकेला छोड़कर स्वर्ग सिधार गए। कुछ साल बाद माँ ने अच्छा घर देखकर मेरी शादी कर दी, लेकिन होनी को कौन टाल सकता था। शादी के एक साल बाद ही मेरे पति गुजर गए और मेरी माँ भी स्वर्ग सिधार गई। तब उनके भैया भाभी ने मेरे पति का घर और मेरी माँ की सारी संपत्ति को हड़प लिया। मुझे और मेरी बेटी को घर से बेदखल कर दिया और हम लोग यहाँ रहने के लिए आ गए। शुरू शुरू में मैंने बहुत जगह नौकरी ढूँढने की कोशिश की। छोटी बच्ची के साथ कोई भी मुझे नौकरी नहीं दे रहा था। तब मैंने लोगों के घरों में काम करना ही सही समझा, ताकि मैं अपनी बच्ची को अपने साथ रख सकूँ। और अब मैं कहीं नौकरी ढूँढने जाती हूँ तो मिलती नहीं है।
ओह, तुम्हारे साथ तो बहुत बुरा हुआ, लेकिन तुम्हें घबराने की अब बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। हम लोग हैं ना तुम्हारे पास।
वो सब तो ठीक है, लेकिन मुझे ये बताओ कि तुमने जूही को कैसे पहचाना कि वो मेरी बेटी है?
हमें यह तो पता चल गया कि तुम कौन से शहर में हो, लेकिन कहाँ हो ये नहीं पता चल रहा था। तब हम अलग अलग सब्ज़ी वाले की रेड़ी पर बैठ जाते और सब जगह तुम्हें ढूँढने की कोशिश करते, लेकिन इतने दिनों तक तुम हमें कहीं नहीं मिली। और फिर हमने जूही को देखा, और ये तो बिल्कुल हूबहू तुम्हारे जैसी दिखती है, जैसी तुम बचपन में दिखती थी। फिर जब ये हमारे पास आई तो हमने इसके हाथों की खुशबू से पहचान लिया कि ये तुम्हारी बेटी है।
अर्चना को जादुई टमाटर की बात सुनकर रोना आ गया। फिर जादुई टमाटर अर्चना को चुप कराते हैं। हाँ, जूही बिल्कुल मेरे जैसी लगती है। बचपन में मैं भी ऐसी थी, लेकिन भगवान मेरी बेटी की किस्मत मेरे जैसी ना करे। वो मेरी तरह इतनी गरीबी कभी भी ना देखे और इतना दुख भी नहीं।
अब छोड़ो ये रोना धोना और खुश हो जाओ, क्योंकि हम तुम्हारी मदद के लिए आ गए हैं। अब जो तुम चाहोगी, जो जूही चाहेगी, वैसा ही होगा, और तुम कभी भी गरीब नहीं रहोगी। जूही की शादी भी बहुत अच्छे लड़के के साथ होगी, लेकिन उससे पहले जूही को बहुत पढ़ाई करनी होगी।
तुम दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद। तभी जादुई टमाटर एक दूसरे का हाथ पकड़कर घूमने लगते हैं और देखते ही देखते वहाँ पर सब कुछ बदल जाता है। अर्चना बहुत अमीर हो चुकी थी। जूही भी एक बहुत अच्छे महँगे स्कूल में पढ़ती थी। उनके पास खाने पीने की कोई कमी नहीं थी। अब वो शहर की सबसे अमीर औरत थी और ये बात उसके ससुराल वालों को पता चल जाती है। तब वो एक दिन अर्चना के पास आते हैं। लगता है तुम्हारे हाथ कोई बहुत बड़ा खजाना लग गया है। देखो तो क्या ठाट बाट हो गए हैं तुम्हारे। और हम तो तुम्हारे रिश्तेदार हैं। तुम हमें भूल गई? नहीं नहीं, मैं आप लोगों को कैसे भूल सकती हूँ भला, जिन्होंने मुझे एक छोटी बच्ची के साथ घर से निकाल दिया।
तुम सच मानो अर्चना, मैंने उसके बाद बहुत गुस्सा किया। कई दिनों तक मैंने इससे बात भी नहीं करी कि तुमने मेरे छोटे भाई की पत्नी को घर से क्यों निकाल दिया। मैंने तो तुम्हें बहुत ढूंढा, लेकिन तुम मिली ही नहीं।
फिर वो दोनों पति पत्नी आँखों ही आँखों में इशारा करने लगे। तब उसकी जेठानी बोलती है, मुझसे गलती हो गई अर्चना, तुम्हारा जो भी हिस्सा था वो मैं तुम्हें देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन तुम हमारे साथ चलो। अरे हमारे साथ क्या चलो, तुम हमें यहीं बुला लो, हम सब यहीं तुम्हारे साथ रहेंगे। बस करो दीदी, मुझे झूठी बातें मत कहो। मुझे पता है तुम लोगों को पता चल गया है कि मैं अमीर हो गई हूँ, इसलिए तुम लोग मेरे पास आए, और जब मेरे पास पैसे नहीं थे तो तुम लोगों ने ही मुझे धक्के मारकर घर से निकाल दिया। वो दोनों शर्मिंदा हो जाते हैं और अर्चना से माफी भी मांगते हैं। आप मेरे पति के भाई हैं और इनको मैंने हमेशा अपनी बड़ी बहन समझा, लेकिन जो कुछ भी आप लोगों ने हम लोगों के साथ किया वो मैं कभी नहीं भूल सकती। हाँ, इतना ज़रूर कर सकती हूँ कि आपको जितने पैसे चाहिए मुझे बता दीजिए, मैं तुम्हें दे दूंगी। उसकी जेठानी इसमें ही खुश हो जाती है और वो अर्चना से काफी सारा पैसा लेकर वहां से चल देती है। तब अर्चना उसे कहती है कि आज के बाद वापस कभी उसके घर की चौखट पर मत आना। और उसके बाद वो गरीब माँ जादुई बोलने वाले टमाटर की मदद से अपनी बेटी के साथ अच्छा जीवन व्यतीत करती है।
सागर अपनी गरीबी से बहुत दुखी और परेशान था। वो कैसे भी अपनी आर्थिक स्थिति को ठीक करना चाहता था। वो कैसे भी एक अमीर आदमी बनना चाहता था, लेकिन इस गरीबी में ना कोई रिश्तेदार, ना कोई दोस्त और ना ही उसकी किस्मत उसका साथ दे रही थी। सागर के ऊपर उसकी पत्नी अनीता और बेटी अंजलि की जिम्मेदारी थी। ऐसे ही एक दिन अनीता अपने पति से कहती है, दोपहर के दो बज गए हैं, आपको काम पर नहीं जाना है क्या?
क्या करूं, किसानी करके थक गया हूं। बाजार में सब्जियां भी बिकनी कम हो गई हैं। समझ नहीं आता क्या करूं, इसलिए मेरा बाजार जाने का मन ही नहीं कर रहा और ना ही किसी काम को करने का मन कर रहा है।
आपका किसी काम में मन लगता है क्या? ऐसे काम पर ना जाने से और काम ना करने से घर की परेशानी ठीक हो जाएगी क्या? आप उन लोगों में से हैं जो बड़ी आसानी से हार मान लेते हैं। अरे इस दुनिया में और भी तो ऐसे लोग हैं जिनको एक वक्त की रोटी नसीब नहीं होती, लेकिन फिर भी वे अपने जीवन में संघर्ष करते हैं। आप तो एक नंबर के कामचोर हैं, आपसे बस बातें करवा लो।
अरे अगर काम चोर हूं तो तुम ही बाहर जाकर काम देख लो ना। बड़ी बड़ी बातें करना बहुत आसान होता है अनीता। जो बाहर ठोकरें खाता है ना, उसे ही बाहर की सच्चाई मालूम होती है। घर में बैठे बैठे इतनी बड़ी बड़ी बातें करना हर किसी के लिए आसान होता है।
आपको क्या लगता है कि मैं आपके साथ संघर्ष नहीं कर रही क्या? अगर परिवार में एक अकेला आदमी कमाने वाला हो ना और घर में ऐसी स्थिति हो तो वह अकेला संघर्ष कभी नहीं करता, बल्कि पूरा परिवार शामिल होता है उसमें।
देखो, मेरा दिमाग खाने की ज़रूरत नहीं है तुम्हें, मुझे शांति से यहीं पर रहने दो।
मैंने आपसे सिर्फ इतना कहा है कि आज आप मंडी क्यों नहीं जा रहे हैं? अगर ऐसे ही आप हाथ पर हाथ धरकर बैठे रहेंगे तो कैसे घर का खर्चा चलेगा? आपको तो बस ये लगता है कि जल्दी से आपके पास बहुत सारे पैसे आ जाएं, एक ही बार में मैं बहुत पैसे कमा लूं, लेकिन मेहनत करना वो आपको बिल्कुल पसंद नहीं। मैं आपकी पत्नी हूँ और आपकी सच्चाई मैं अच्छे से जानती हूँ। सागर को पत्नी की बात से गुस्सा आ जाता है और वह घर से निकल जाता है। जाते जाते वह नदी किनारे बैठ जाता है और अपनी किस्मत को कोसने लगता है।
हे भगवान, मैं तो अपने जीवन से परेशान हो चुका हूँ। एक तो इतनी गरीबी, ऊपर से मेरा काम धंधा ठीक से नहीं चल रहा, साथ में मेरी पत्नी आए दिन मुझे ताने सुनाती रहती है, मुझे बहुत लाचार महसूस करवाती है। अब तो मुझे घर जाने का भी मन नहीं करता। क्या करूं, कुछ भी समझ नहीं आ रहा। हे प्रभु, कुछ तो रास्ता दिखाओ मुझे।
तभी वहां पर एक आदमी आता है। उसके पास एक पन्नी थी और उसमें एक किलो खीरे थे और वह सागर से आकर कहता है,
क्या हुआ भाई साहब? देख रहा हूँ कि आप बहुत देर से अपनी किस्मत को कोस रहे हैं। सब ठीक तो है ना?
देखो भाई, मैं तुम्हें जानता नहीं हूँ, लेकिन फिर भी मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि मैं अपने जीवन से बहुत परेशान हो चुका हूँ। घर की परिस्थिति दिन प्रतिदिन खराब होती जा रही है, ऊपर से खर्च कम होने का नाम ही नहीं ले रहा है। क्या करूँ, कुछ भी समझ नहीं आ रहा। मैं भी अमीर बनना चाहता हूँ।
अरे मैं भी तुम्हारी तरह परेशान था, लेकिन अब तो मेरी जिंदगी में सब कुछ बढ़िया चल रहा है। घर है, गाड़ी है, पैसे हैं, किसी भी चीज की कोई कमी नहीं है।
क्या काम करते हो तुम भाई?
और देखो भाई, मैं वैसे किसी की मदद तो नहीं करता, लेकिन तुम्हारी हालत देखकर मुझे अपने बुरे दिन याद आ गए। मैं भी तुम्हारी तरह बहुत परेशान था, तब जाकर मेरी मदद jadui खीरे ने की थी और आज तक jadui खीरे की मदद से मैं इतना कामयाब हुआ हूँ। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हें भी इसका फायदा हो तो तुम्हें मेरे साथ एक बाबा के पास चलना होगा। वो बाबा बहुत दयालु हैं, सबकी मदद करते हैं, लेकिन तुम्हें उनके दरबार में जाना होगा। बाकी चीज तो तुम्हें अपने आप पता चल जाएगी।
सागर उस आदमी के साथ बाबा के दरबार में जाने को तैयार हो जाता है। सागर को देखने के बाद बाबा सागर से कहते हैं,
बच्चा, मैं जानता हूँ कि तू बहुत परेशान है, तेरा काम ठीक से नहीं चल रहा है, दिन प्रतिदिन कर्ज में लदा जा रहा है तू। तू अब अपनी परेशानी से बाहर आना चाहता है, तभी मेरे दरबार में आया है।
अब जब तू मेरे दरबार में आ ही चुका है तो तुझे यहाँ से खाली हाथ जाने की ज़रूरत नहीं है। मैं तेरी मदद करूँगा।
हाँ बाबा, इनकी मदद कर दो, ये बहुत परेशान है। जैसे आपने मुझे अमीर बनाया है, वैसे इनको भी बना दो।
तुम एक काम करो, तुम्हारे पास जो खीरे हैं, वो खीरे तुम मुझे दे दो। बाकी का सागर खुद देख लेगा।
बाबा वो खीरे लेने के बाद उन खीरों को ज़मीन पर रख देता है और उनके ऊपर चुटकी भर सिंदूर से छिड़काव कर देता है। साथ ही खीरे के चारों ओर नींबू काट के रख देता है और सागर से कहता है,
देख बेटा सागर, मैं तेरे लिए इन खीरों को जादुई खीरे में बदल दूँगा, लेकिन उसके लिए तुझे थोड़ा खर्चा करना पड़ेगा। खर्चा इसलिए ताकि ये जादुई खीरे हो जाएँ, क्योंकि जब ये खीरे जादुई हो जाएँगे तब ये तेरे इशारों पर नाचेंगे। एक तरह से तू ये समझ कि ये खीरे तेरे गुलाम बन जाएँगे। जब तू इसे बोलेगा तब ये तेरे हिसाब से काम करेंगे।
बाबा, सच में ऐसा होगा? बाबा, मैं बहुत परेशान हूँ, मुझे कैसे भी आपकी मदद चाहिए। जैसे आपने इन भाई साहब को अमीर बना दिया, वैसे मुझे भी अमीर बना दीजिए।
बेटा, आज जिसे तू अमीर कह रहा है ना, बहुत समय पहले बहुत गरीब था। उसने अपने समय में बहुत झेला है और साथ ही जब यह मेरे पास आया था तब मैंने इसकी मदद की और इससे भी कहा था कि कहीं से भी पचास हज़ार लेकर आए, क्योंकि जब तक पचास हज़ार का खर्चा नहीं करेंगे तब तक ये खीरे जादुई नहीं बनते। इसने पचास हज़ार का खर्च किया, तब जाकर ये खीरे जादुई बने हैं।
आ, कोई बात नहीं बाबा, आप चिंता मत करो, मैं आपको कहीं से भी पचास हजार रुपये लाकर दूँगा।
ऐसे ही अगले दिन सागर को कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि वे क्या करे, कहाँ से कर्जा लाए। आखिरकार सागर अपनी पत्नी अनीता के सोने के झुमके बेचकर पचास हज़ार का इंतज़ाम करके बाबा को दे देता है। थोड़ी देर बाद बाबा सागर से कहते हैं,
अब इन्हें जादुई होने में कम से कम पंद्रह दिन का समय लगेगा। तुझे चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब तेरे सर से गरीबी का साया हट जाएगा।
ठीक है बाबा, अब मैं चलता हूँ।
अरे बेटा रुको, मुझे तुम्हें कुछ बताना है। तुम्हें थोड़े और पैसे लाने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि ये जो खीरे हैं थोड़े जिद्दी किस्म के हैं। इन्हें मनाने में थोड़ा समय लगेगा, क्योंकि मैं इनके अंदर जादुई जिन्न भेजूँगा और यह जो जिन्न होंगे ये तुम्हारी मदद करेंगे। इसलिए मुझे थोड़ी तपस्या करनी पड़ेगी। तुम कहीं से भी एक लाख का इंतज़ाम करो।
सागर इतना ज़्यादा परेशान हो गया था कि वह अपनी सोचने समझने की शक्ति भी खो बैठा था। वह कहीं से एक लाख का इंतज़ाम करके बाबा को देता है।
सागर बेटा, कल तुम इन खीरे को अपने साथ अपने घर ले जाना और जो मंत्र मैं तुझे बताऊँगा, उस मंत्र का उच्चारण करने के बाद जैसे ही तुम jadui खीरे से अपनी इच्छा बोलोगे, ये jadui खीरे तुम्हारी इच्छा को पूरी कर देंगे।
ऐसे ही अगले दिन सागर बाबा से वह खीरे लेकर अपने घर चला जाता है और घर जाने के बाद सागर jadui खीरे से कहता है,
हे jadui खीरे, क्या तुम मेरी सभी इच्छाओं को पूरा कर सकते हो? अगर ऐसा सच में है तो तुम अभी के अभी मेरे घर को बड़ा कर दो।
सागर ने ऐसा कम से कम पाँच बार कहा, लेकिन खीरे में कोई भी प्रतिक्रिया नहीं हो रही थी। सागर थोड़ा घबरा रहा था। सागर फिर से jadui खीरे से कहता है,
हे jadui खीरे, अगर तुम मुझे सुन पा रहे हो तो मेरी इच्छा को पूरा करो। तुम्हें जिस चीज़ के लिए jadui बनाया गया है, उस काम को करने के लिए तैयार हो जाओ।
सागर ने ऐसा कम से कम दस से पंद्रह बार कहा, लेकिन खीरे में कोई प्रतिक्रिया नहीं हो पा रही थी। तभी कमरे के बाहर अनीता अपने पति को ऐसा करते हुए देख रही थी। अरे, ये क्या हो गया है आपको? अपना दिमागी संतुलन खो बैठे हो क्या? भूल गए, ये खीरे हैं खीरे, ये इंसानों से बात नहीं करते। क्या कर रहे हैं आप?
अरे अनीता, इन्हें हाथ मत लगाना, ये jadui खीरे हैं। इनके लिए मैंने डेढ़ लाख रुपया खर्च किया है। अब ये jadui खीरे बन चुके हैं, लेकिन समझ में नहीं आ रहा कि jadui खीरे मेरी बात क्यों नहीं मान रहे।
क्या कहा? आपने डेढ़ लाख रुपए खर्च कर दिए? आप मुझे पूरी बात बताओ, आखिर क्या चल रहा है ये सब? सागर रोता हुआ अपनी पत्नी को सारी बात बता देता है। सारी बात सुनने के बाद अनीता सागर से कहती है, हे भगवान, अरे आजकल के समय में ये जादू तंत्र विद्या शक्ति, ये सब कुछ नहीं होता। कहाँ खो गए थे आप? अरे मेहनत करने वाले ही कामयाब होते हैं अपने जीवन में।
अनीता, मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई। आज मुझे अपने किए पर बहुत पछतावा महसूस हो रहा है।
आपको तो हमेशा मेरी बात कड़वी ही लगती थी, क्योंकि मैं हमेशा आपको मेहनत और संघर्ष करने के लिए कहती थी। ये तंत्र विद्या शक्ति टूना टोटका, ये सब कुछ नहीं होता। अगर जादू करने से इंसान का पेट पल सकता तो यहाँ पर हर कोई अमीर बन जाता। इस दुनिया में किसी को भी मेहनत करने की जरूरत ही नहीं पड़ती, फिर वह jadui शक्तियों से ही कामयाब ना बन जाता।
तुम सही कह रही हो।
सागर को अपने किए पर बहुत पछतावा हो रहा था। उसकी अनीता बहुत समझदार थी। वह अपने पति को लेकर पुलिस स्टेशन जाती है। वहां जाकर उन्हें सारी जानकारी देती है। पुलिस को जैसे ही इसकी खबर लगती है, पुलिस सागर को लेकर बाबा के दरबार पहुंचते हैं। वहां जाकर पता चलता है कि दरबार में कोई है ही नहीं, वहां कोई बाबा रहता ही नहीं। यह सब देखने के बाद पुलिस अब और सख्ताई में आ जाती है। पुलिस हर जगह उस बाबा और उस राह चलते आदमी की तलाश में थी। आखिरकार पुलिस उन दोनों को पकड़कर सलाखों के पीछे डाल देती है। इस कहानी से यह सीख मिलती है कि हमें हमेशा मेहनत करने पर ही भरोसा करना चाहिए। कभी भी ऐसे तांत्रिक या तंत्र विद्या शक्ति के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि शॉर्टकट से हमेशा मुसीबतों का आगमन ही होता है।